तो पिछला व्लोग जो मैंने डाला था वो मैंने काफी टाइम के गैप के बार डाला था तो उसका कारण ये था कि मेरे ममा जी की डेथ हो गई थी मेरे सबसे छोटे ममा जी भी इस दुनिया में नहीं रहे थे तो इसलिए मेरे व्लोग नहीं आ रहे थे तो अभी जो मैं व्लोग डाल रही है वो पहले के शूट के दाल देती हूँ तो फिर इसके बाद डेली रुचीन के व्लोग भी आएंगे तो ये भी जो व्लोग है ये पहले का शूट किया हूँ और यहां पे यह जो सूट है मैं अपने लिए सिल रही हूँ जिसकी मैंने कूर्ती कट कर ली है और जब यह पूरा सिल जाएगा तो इसको मैं पहन के आपको दिखाऊंगी यहां पे टाइम दुबैर का हो चुका था और मैं और ममी खा रहे थे फ्रूट्स और यहां मैं आ गई हूँ सैलोन में मुझे लेना था हेर कट हेर कट मेरा हो चुका है यह है मेरे हेर कट की फाइनल लुक और फिर यहां पे मैं और मेरी फ्रेंड ने हाने खाए थे टिक्की और चने और मैं देख रही हूँ अपने बालों को कि पहले ही मेरे बाल इतने लंबे नहीं थे छोटे ही थे और अब हेर के बाद और चोटे हो गए है यह है बाहर मार्केट का व्यू फिर उसके बाद मुझे करनी थी कुछ शॉपिंग तो मैं आ गई थी जूडियो में जहां से मैंने शॉपिंग की थी वो मैं आपको घजा के दिखाऊंगी शॉपिंग हमारी हो गई और हम अब चल बड़े हैं वापिस इसके बाद फिर मैं गई थी वी मार्ट वहां से भी मैंने कुछ शॉपिंग की और बाहर बड़ी तेज धूप है और तेज धूप के साथ उतने ही ज्यादा गर्मी भी और ये है क्लिप वी मार्ट की उसके बाद फिर मैं आ गई थी घर मैं लेकर आई थी आड़ू जो फिर भी मीठे नहीं थे शॉपिंग की हैं एक मैं लेकर आई हूं अपने लिए ये कुटा जो मैंने यूडियो से लिया था और इसका प्राइज है 400 ये मैंने लिया था small size में मुझे बड़े ही कम रेट में मिल गया और ये एक पीस था जोडियो में फेवरेट है मेरा पिंग कलर तो इसलिए मुझे ये गुर्टा पसंद आ गया और मैंने ले लिया और इस गुर्टे के साथ मैंने मैचिंग किया ये white plazo ये भी size मैंने लिया था medium तो इसका price था 300 ये मैंने लिया था वी मार्ट से और एक मैं लेकिया आई थी ये छोटा सा teddy bear मेरी तीनों cat में से सबसे छोटी है चुन्नी और वो खेलती है teddy bear के साथ तो उसके लिए एक मैं ये लेकिया आई थी और इसका भी color pink ही था तो इसका price है 100 ये मैंने भी मार्ट से लिया गर्मियों में घर पहनने के लिए एक मैंने ये suit लिया था इसके साथ ये एक lower है और उपर short कुर्टी टाइप है तो as a night suit भी इसको आप पहन सकते हैं comfortable है और size इसका था medium और इसका price ये मुझे मिला 700 का ये मैंने लिया वी मार्ट से अब जब मैं ये video edit कर रही हूँ तो तब तक मैंने इसको कई बार पहन लिया है अभी मैं इसका review भी दे सकती हूँ इसकी quality बिल्कुल भी अच्छी नहीं है एक तुद होने के बाद इसका color fade हो गया और दूसरा इसका कपड़ा भी बड़ा shrink हुआ और इसका size भी मुझे लेना चाहिए था small पर मैंने ले लिया medium क्योंकि इसका medium size मेरे थोड़ा सा जादा ही lose था और एक ये मैंने लिया था peanuts पीनट्स मुझे चाइक साथ खाना बहुत अच्छा लगता है ये दो ली मैंने चट्टी के लिये trays और इनका price था 2020 ये 20 की each थी दो मैंने लिये थे mug और ये buy one get one free था तो मैंने ये लिये each पड़ा था मुझे 60 रुपीस का अब ये मेरे favorite mug बन चुके हैं और ये है एक food scrubber ये मुझे मिला है 50 रुपीस में ये एक मैंने बाउल लिया था इसके जैसा सेम बाउल पहले मैंने लिया हुआ है तो अब चुण्यो केंडी अलग से इसमें खाना खाएंगी और जो पहले मैंने लिया हुआ है उसमें खाती है maggot खाना और ये तीनों का अलगल हो गया और ये दो जो चोटी k lockedर हैं ये मैंने लिये हैं जूडियों से और ये दो मिले हैं 80 रुपीस में ये इनका दोनों का कलर भी बड़ा पसंद आया मुझे और बस यही मैंने शॉपिंग की थी उसके बाद ये मैं उस दिन बेर करके गई थी और ये है मेरी सारी शॉपिंग फ्रंट कैमरा से दिखा देती हूँ ये चुन्ने और कैंडी के लिए अलग से बाउल ये मेरे दो मग ये मेरा सूट दोनों सूट्स और ये चटनी वाली ट्रेज शाम के बजने वाले हैं टैंडी बियर मैं जोट स्क्रबबर क्योंकि चट पे गई है चुन्नी और कैंडी चुन्नी कैंडी कैंडी ये देखो ये कैंडी कैंडी कर दिया पाप्बु घरती है इसने यहां पे ये बैठी चुन्नी बाहा पता है ये बाहा है ज श्याओगादा ये चुन्नी च्पाटव जिए बाहा है ऑगच्छ काुन्नी कि दिखाती हूं मैं ये चुन्नी और केंडी कहां में बैठी हुई है वो देखें ये पडोसियों की छट के उपर ये वहां पर टीन पर बैठी हुई है और टीन ने अभी इतनी गरम होंगी इनको गर्मेनी लग रही है और नीचे से यसी वाले रूम में से होके आई आई है अब मैं तो दिख नीचे बना के प्योंगी चाए अभी हो चुके हैं शाम के साथ चालिस अभी मैं पी निले दिम अपनी चाए नियू कप में और मैं जब भी घर से कहीं बाहर जाती हैं तो सबसे जाधा मुझे जो दिल करता है घर आके वह है चाए पीने का और बाहर कहीं भी चाएपी लो पर जो घर पे बनी हुई चाए का फ्वाव केंडी और चुन्डी के लिए अलग से नहीं आता यह इनका एक पहला इसमें खाती है मैगो खाना और यह सेम टू सेम कैंडी हो सुन्डी के लिए और यह चुन्डी का नया ट्यडि वियर शही है यह ट्याटि बार मैं पिछली बार लेक्प्याई थी मेले से केंडी को बिठा लिया था मैंने अपनी गोद में और मैं करती हूँ अब इस व्लोग का यही पे एंड